नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। दोस्तों एक बार फिर आपके लिए एक और नई जानकारी लेकर आपके सामने हाजिर हो चुके हैं। जैसे कि दोस्तों आप notification में देख पा रहे हैं, anganwadi Bharti 2022 के अंतर्गत निकाली गई है anganwadi कार्यकर्ता, सहायिका और सुपरवाइज़र के पदों पर, यानी कि महिला सुपरवाइज़र के पदों पर उम्मीदवारों के लिए बस दोस्तों आज ही का दिन शेष बचा हुआ है, आप आज ही आवेदन कर सकते हैं। जल्द से जल्द आप आवेदन कर सकते हैं। कैसे आवेदन करना है, क्या दस्तावेज मांगे जा रहे हैं, पात्रता नियम, सभी की जानकारी आपको इस वीडियो में यहाँ पर मिलने वाली है। दोस्तों वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले हमारा आपसे एक छोटा सा निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। साथ ही दोस्तों यदि आपको हमारी दी जानकारी पसंद आती है, अच्छी लगती है, तो वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपके एक लाइक से हमें बहुत सारा मोटिवेट मिलता है, जिससे हम प्रेरित होते हैं आपके लिए नई नई जानकारी लाने के लिए। चलिए दोस्तों अब हम यहाँ पर आपको anganwadi से जुड़ी हुई सभी जानकारी डिटेल वाइज में बताते हैं। एकीकृत बाल विकास सेवा यानी कि I C D S E M R S ने महिला एवं बाल विकास विभाग के अंतर्गत anganwadi कार्यकर्ता, असिस्टेंट और anganwadi पर्यवेक्षक के विभिन्न पदों पर यह भर्ती के लिए notification जारी कर दिया गया था। दोस्तों यहाँ पर हम वॉइस के लिए, बैकग्राउंड वॉइस के लिए आपसे माफ़ी चाहेंगे। इस भर्ती प्रक्रिया के अंतर्गत लगभग 8000 प्लस रिक्तियों को भर्ती निकाली गई है। इच्छुक उम्मीदवारों के पास ज़्यादा समय नहीं है, बस आज ही का दिन आपके पास बचा हुआ है। जो भी आवेदन करना चाहते हैं आप आज ही आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों आप जल्द से जल्द सरकार द्वारा चलाई गई अधिक वेबसाइट पर जाना होगा। यहाँ पर दोस्तों ये वेबसाइट देख रहे हैं, आपको आवेदन करने के लिए इसी ऑफिशियल वेबसाइट पर ही जाना होगा। अब दोस्तों बात करते हैं योग्यता और आयु सीमा के बारे में। कक्षा सातवीं पास, आठवीं पास, दसवीं पास और बारहवीं पास उम्मीदवार आवेदन कर सकते हैं। उम्मीदवार की आयु सीमा 18 से 33 वर्ष के बीच होनी चाहिए। साथ ही दोस्तों जो यहाँ पर पर्यवेक्षक यानी कि सुपरवाइज़र के पदों पर भर्ती निकाली गई है, उसमें दोस्तों यहाँ पर ग्रेजुएशन मांगी गई है। ग्रेजुएशन की डिग्री अगर आपने बीए कर रखी है, बीएससी कर रखी है, या फिर दोस्तों आप कोई और सी डिग्री आपके पास है तो आप आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों आप ये भी देख सकते हैं, ये आरक्षित कैटेगरी के उम्मीदवारों के लिए आयु सीमा में छूट भी प्रदान की गई है, इसका भी प्रावधान निकाला गया है। उम्मीदवारों का जो चयन है दोस्तों वह मेरिट लिस्ट के आधार पर किया जाएगा। अब दोस्तों बात करते हैं आवेदन प्रक्रिया के बारे में। उम्मीदवार सबसे पहले आधिकारिक वेबसाइट यानी कि यहाँ पर देख रहे हैं आप E H R M S dot Gujarat dot G O V dot in, यानी कि यह भर्ती गुजरात राज्य में निकाली गई है। अगर आप वहाँ के रहने वाले हैं तो आप दोस्तों आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं महिला एवं बाल विकास विभाग के अंतर्गत ऑनलाइन आवेदन करें ऑप्शन दोस्तों यहाँ पर आप देख रहे हैं, हम आपको बताने बता रहे हैं। जैसे कि दोस्तों आप ये देख रहे हैं यहाँ पर अपनी सभी व्यक्तिगत जानकारी आपको दर्ज कर देनी है। आपको जो फार्म है ऑफिशियल वेबसाइट से ही मिल जाएगा। जानकारी ध्यानपूर्वक आवेदन फार्म में भरें और आवेदन फार्म जमा कर दें।
फाइनल सबमिशन के बाद वहाँ से आप आवेदन पत्र लें, यानी कि आवेदन पत्र का एक प्रिंट आउट वहाँ से निकलवा लें फाइनल सबमिट के बाद दोस्तों। अब दोस्तों बात करते हैं यहाँ पर अंतिम तिथि के बारे में। यहाँ पर आप देख रहे हैं आवेदन शुरू होने की तिथि दोस्तों यहाँ पर 16 मार्च 2022 रखी गई थी। आवेदन दर्ज करने की लास्ट तारीख यानी कि अंतिम तिथि 4 अप्रैल 2022 है, यानी कि आज का दिन ही आपके पास यहाँ पर शेष बचा हुआ है। आप जल्द से जल्द आवेदन कर सकते हैं। आवेदन कैसे करना है यह हमने आपको बता दिया है। आप सरकार द्वारा ऑफिशियल चलाई गई वेबसाइट पर जाइएगा, वहाँ से आपको आवेदन फार्म मिल जाएगा। आपको यहाँ पर भरना है वह आवेदन फार्म, और भरने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर सबमिट भी कर देना है। यदि जानकारी को लेकर आपके मन में कोई भी सवाल है, कोई भी डाउट है, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर हमसे पूछ सकते हैं, आपके सभी सवालों का जवाब दिया जाएगा। लास्ट में निवेदन नहीं करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।